हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABP live app.
नमस्कार, आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज, मैं हूं आपके साथ शोभना यादव। kangana ranaut और maharashtra के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray के बीच एक बार फिर जुबानी बहस छिड़ चुकी है, जिसमें कंगना ने Uddhav Thackeray पर आरोप लगाया है कि उन्होंने एक लड़की को खुलेआम गाली दी है। साथ ही कंगना ने maharashtra सरकार पर सोनिया सेना कहकर भी हमला बोला। kangana ranaut ने कहा कि ये एक महिला का अपमान है और वो भी उस महिला का जो कि उनके बेटे की उम्र की है। तो अब वार पलटवार, maharashtra के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray और बॉलीवुड की अभिनेत्री kangana ranaut के बीच अब ये जुबानी जंग छिड़ी है। kangana ranaut एक के बाद एक ट्वीट कर रही हैं और Uddhav Thackeray के ऊपर हमला बोल रही हैं। और kangana ranaut सीधे सीधे chief minister I am not drunk on my father's power and wealth कहकर हमला बोल रही हैं कि मैं अपने पिता के पैसे और उनकी सत्ता पर काबिज नहीं हूं।
Uddhav Thackeray, तुमने मुझे कल अपने भाषण में गाली दी, नमक हराम कहा। इससे पहले भी सोनिया सेना के कई लोगों ने मुझे गंदी गालियां दी है, धमकाया है, मेरा जबड़ा तोड़ना या ओपनली मुझे मार देना या हरामखोर कहना, इस तरह की कई अभद्र गालियां इससे पहले भी मुझे सोनिया सेना ने दी है। लेकिन आप नहीं देखेंगे कि जो भी नारी सशक्तिकरण के जो ठेकेदार हैं उन्होंने कुछ नहीं कहा। उसी भाषण में आपने जो हिमालयज है, हिमाचल है, जो कि माँ पार्वती की जन्मभूमि है, उन्हें हिमाचल पुत्री कहा जाता है, लॉर्ड शिवा महादेव की कर्म भूमि है। आज भी कण कण में माँ पार्वती और शिव यहाँ बसे हुए हैं, इसे देवभूमि कहा जाता है। इसके बारे में आपने इतनी ज्यादा तुच्छ बातें की हैं। एक चीफ मिनिस्टर होके आपने पूरी स्टेट को नीचे गिराया है, क्योंकि आप सिर्फ एक लड़की से नाराज है और वो लड़की आपके बेटे की उम्र की है। चीफ मिनिस्टर, आप मुझसे बहुत नाराज हुए थे जब मुझे धमकाने के बाद मुंबई में मैंने वहां की तुलना, क्योंकि वहां पे आजाद कश्मीर के नारे लगे थे और आपकी सोनिया सेना ने उसे डिफेंड किया था, इसलिए मैंने कहा था उसकी तुलना पीओके से की, तो बहुत ज्यादा संविधान के जो बचाने वाले हैं वो उछल के आए थे। लेकिन कल आपने उसी भाषण में भारतवर्ष की तुलना पाकिस्तान से की। अब वो संविधान वाले नहीं आएंगे क्योंकि उनके मुंह में कोई पैसा नहीं ठूस रहा है। मैं बात कहना चाहती हूँ कि जितने भी देशभक्त लोग हैं उनका एक रवैया मैंने देखा है कि आपकी कोई सहायता नहीं करता है। वो ये कहते हैं कि अगर आप देशभक्ति के बारे में बात करते हैं, देश के लिए कुछ करते हैं, तो आप कौन सा हम पे एहसान कर रहे हैं, आप खुद के लिए, अपने लिए ये कर रहे हैं, अपने देश के लिए ये कर रहे हैं। वो कहते हैं हमारे पास ना पैसे हैं, ना हमें ठूसने आते हैं, ना हम खुद ही लेते हैं, लेकिन देश विद्रोह के लिए आपके मुंह में पैसे ठूसे जाते हैं। तो ये जो संविधान को बचाने वाले हैं, कल एक वर्किंग चीफ मिनिस्टर ने एक लड़की को सरेआम गाली दी, वो कुछ नहीं कहेंगे। Chief minister, what I want to tell you is कि सत्ताएं आती जाती हैं, आप सिर्फ एक गवर्नमेंट सर्वेंट है और maharashtra के लोग आपसे रेजोनेट नहीं करते हैं, वो आपसे खुश नहीं है। सत्ताएं आती जाती है, लेकिन जो इंसान एक बार सम्मान खो देता है चीफ मिनिस्टर, वो उसे नहीं पा सकता है। जय हिंद।
तो kangana ranaut को आपने सुना, मुख्यमंत्री होकर तुच्छ बात कर रहे हैं Uddhav Thackeray, ऐसा कहना है kangana ranaut का। और अब हम आपको सुनवा देते हैं कि Uddhav Thackeray ने क्या कहा था जिस पर कंगना को इतना गुस्सा आया। उद्धव ने दशहरा रैली में ये बात कही थी, सुनिए आप।
घरी खायला मिळत नाही म्हणून मुंबईमध्ये यायचं आणि वरती दाखवायचं की आम्ही कष्ट केलेले आहेत. मुंबई महाराष्ट्राचं मीठ खायचं आणि नमक हरामी करायची, ही असली सगळी रावणी अवलाद महाराष्ट्राची बदनामी कशासाठी करायची?
तो Uddhav Thackeray को भी आपने सुन लिया, दशहरा रैली में उन्होंने क्या कुछ कहा और kangana ranaut ने किस तरीके से ट्वीट कर कर पलटवार किया, वो भी हमने आपको सुनवाया। अब मैं रुक कर लेती हूँ, मेरे सहयोगी जितेंद्र दीक्षित हमसे जुड़ रहे हैं ज्यादा जानकारी लिए हुए। जितेंद्र दीक्षित, अभी तक तो maharashtra सरकार वर्सेस kangana ranaut था, चाहे बीएमसी ने जिस तरीके का एक्शन लिया उसके ऊपर kangana ranaut हमलावर थी, लेकिन Uddhav Thackeray के दशहरा रैली में दिए गए बयान को लेकर kangana ranaut खुलकर सामने आ गई है Uddhav Thackeray के खिलाफ।
शोभना, कल पहली बार खुद Uddhav Thackeray ने kangana ranaut को टारगेट किया। इसके पहले हो ये रहा था कि संजय राउत की तरफ से बयान आ रहा था या फिर बीएमसी की तरफ से किसी तरह की कार्रवाई हो रही थी, सामना में कोई संपादकीय छप रहा था, लेकिन Uddhav Thackeray अब तक कुछ नहीं बोले थे। और कल पहली बार Uddhav Thackeray ने kangana ranaut को अपने भाषण में टारगेट किया और भाषण में टारगेट करते हुए उन्होंने शिवसेना की जो पुरानी नीति थी, जो पुरानी आइडियोलॉजी थी पर प्रांतीय के मुद्दे की, उसको एक तरह से अंडरलाइन करने की कोशिश की और ये बताने की कोशिश की कि ये kangana ranaut maharashtra के बाहर की हैं, maharashtra में आती हैं, यहाँ पर कमाती हैं और फिर बाद में मुंबई और maharashtra की बदनामी करने की कोशिश करती हैं। तो इस तरह से उन्होंने kangana ranaut को टारगेट करने की कोशिश की। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि ये जो शाब्दिक लड़ाई चल रही है ये kangana ranaut वर्सेस शिवसेना की नहीं है। दरअसल शिवसेना की नजर में ये लड़ाई बीजेपी वर्सेस शिवसेना की है और शिवसेना का यही मानना है कि kangana ranaut को बीजेपी ने खड़ा किया है और kangana ranaut जिस तरह से शिवसेना को टारगेट कर रही हैं या maharashtra की तीन पार्टियों की कांग्रेस, एनसीपी, शिवसेना की सरकार को टारगेट कर रही हैं, वो सब कुछ बीजेपी के बिहेस्ट पर हो रहा है। बीजेपी के कहने पर kangana ranaut ये सारा कुछ कर रही हैं और इसीलिए शिवसेना भी काफी आक्रामक तरीके से, खास करके अब Uddhav Thackeray खुद बोल रहे हैं तो इस तरह से उनकी ओर से प्रतिक्रिया आ रही है।
जितेंद्र, हाँ जितेंद्र, आप भलीभांति जानते हैं कि Uddhav Thackeray ने जिस तरीके की भाषा का कल इस्तेमाल किया, अगर हम बाला साहब ठाकरे की इसी तरीके की रैली, जो दशहरा रैली होती थी, इंतजार होता था और आग उगलते थे बाला साहब ठाकरे, तो कहीं ना कहीं क्या Uddhav Thackeray उसी रास्ते पर, छोटा सा जवाब आप दे दीजिए बस।
जी हाँ, कल का जो भाषण है उसको राजनीतिक हलकों में यही माना जा रहा है कि हाल फिलहाल में Uddhav Thackeray की ओर से दिया गया सबसे आक्रामक भाषण था कल की दशहरा रैली में दिया गया, और इसमें सीधे सीधे उनके पिता बाला साहेब ठाकरे की झलक दिख रही थी।